हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे automotive research association of India, भारतीय ऑटोमोटिव रिसर्च अनुसंधान क्या होता है, इसके क्या-क्या कार्य हैं और ये कहाँ-कहाँ पर भारत में स्थापित हैं, इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। ARAI क्या होता है, आई कैट क्या होता है, ये भी आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Automotive research association of India ARAI Bharat के औद्योगिक मंत्रालय व ऑटोमोटिव उद्योग द्वारा गठित अनुसंधान केंद्र है। इसका उद्देश्य उद्योगों के लिए ऑटोमोटिव खोज व नई तकनीकी बनाना है। इसके अलावा मोटर वाहन उपकरण के उत्पादों का विकास और उसमें नई-नई तकनीकी को ईजाद करना, इम्प्लीमेंट करना, ये भी इसी अनुसंधान के द्वारा होता है। इसकी स्थापना सन 1986 में पुणे में हुई थी। यहाँ उद्योगों के विकास के लिए कई सेवाओं वाले उत्पाद व नए प्रोजेक्ट बनाने का कार्य किया जाता है। इनमें engine design, simulation, software installation व संपीड़न प्राकृतिक गैस अर्थात सीएनजी किट तैयार करना आदि प्रमुख होते हैं। ARAI ये महाराष्ट्र के पुणे में स्थित है। इस अनुसंधान में जितनी भी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां होती हैं, वाहन निर्माता कंपनियां होती हैं, वो जब भी अपना प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करती हैं तो उससे पहले ARAI द्वारा उसको सर्टिफिकेट प्राप्त करना होता है। जब उस कंसर्न कंपनी को सर्टिफिकेट मिल जाता है उसके बाद ही वो मार्केट में वाहन अपना वाहन लॉन्च कर सकती है। ARAI वाहनों में सेफ्टी फीचर्स, इंजन परफॉर्मेंस और सेफ्टी डिवाइस को पूरा एनालिसिस करके उसको चेक कर कर तब कंपनी को सर्टिफिकेशन देता है। ये ARAI का काम होता है। इसके अलावा गाड़ियों की जो स्पेसिफिकेशन होता है और जो गाड़ियों की परफॉर्मेंस होती है, अर्थात इंजन डायनोमीटर में उसको इंजन की टेस्टिंग की जाती है, चेसिस की टेस्टिंग चेसिस डायनोमीटर में की जाती है। व्हीकल में जितने भी कंपोनेंट लगते हैं उनका स्पेसिफिकेशन, उसका स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग पार्ट्स हैं या नहीं हैं, हॉर्न की साउंड कितनी है, कितनी होनी चाहिए एज पर स्पेसिफिकेशन, इन सभी को चेक करने के बाद ही वाहन निर्माता कंपनियों को, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ होती हैं, उनको वो सर्टिफिकेशन दिया जाता है। उसके बाद ही वो अपने वाहन को, अपने व्हीकल को मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। तो ये सारी टेस्टिंग है ऑटोमोटिव रिसर्च एसोसिएशन द्वारा किया जाता है और उसी के बाद ही सर्टिफिकेशन दिया जाता है। यहाँ पर होमोलोगेशन, वाहनों का सर्टिफिकेशन, ये सारी एक्टिविटियाँ यहाँ पर की जाती हैं। Automotive research association of India ARAI सुरक्षित, कम प्रदूषणकारी और अधिक कुशल वाहनों को सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अर्थात ये वाहनों में ये भी इंस्पेक्शन करता है कि उन वाहनों से निकलने वाला जो प्रदूषण है, जो पॉल्यूशन है, वो कितना है। तो समय-समय पर इनमें नॉर्म्स में बदलाव भी किए जाते हैं।
ये नॉर्म्स ARAI द्वारा ही तैयार किए जाते हैं और इसी के अकॉर्डिंग वाहन निर्माताओं को अपनी गाड़ियों में ये इम्प्लीमेंट कर कर कम प्रदूषण वाली गाड़ियों का मैन्युफैक्चरिंग करनी होती है। ARAI R N D परीक्षण, प्रमाणन, होमोलोगेशन और वाहन नियमों को तैयार करने की तकनीकी विशेषज्ञता प्रदान करता है। ये सारी चीज़ें वाहनों में क्या-क्या इंप्लीमेंट होने चाहिए, वाहनों में क्या नॉर्म्स होने चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही वाहन निर्माताओं को इंस्ट्रक्शन देती है कि आपको ये पैरामीटर्स अपने वाहनों में इंप्लीमेंट करने हैं और उसके बाद ही वाहन को मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। तो ये सब मॉनिटरिंग ARAI द्वारा की जाती है। ARAI Bharat सरकार के भारी उद्योगों और सार्वजनिक सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय के साथ ऑटोमोटिव उद्योग का अनुसंधान संघ है। यह बेहतरीन सेवाओं की पेशकश करने के लिए अपने सदस्यों, ग्राहकों और भारत सरकार के साथ सद्भाव और पूर्ण विश्वास से काम करता है। तो यहाँ पर क्या होता है, अलग-अलग प्रकार की टेस्टिंग लैबें होती हैं, एमिशन लैबें होती हैं, अपने टेस्ट ट्रैक्स होते हैं। तो यहाँ पर गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स को, को भी ध्यान में रख के वो टेस्टिंगें यहाँ पर की जाती हैं और जब वो गाड़ियाँ उस टेस्टिंग में खरी उतरती हैं उसके बाद ही वाहन निर्माता को उसका सर्टिफिकेशन दिया जाता है। ये ARAI का काम होता है। नेशनल ऑटोमोटिव टेस्टिंग प्रोजेक्ट, यह ऑटोमोबाइल सेक्टर में महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। इसका उद्देश्य परीक्षण, सत्यापन, अनुसंधान एवं विकास के बुनियादी ढांचे को तैयार करना है। इसे सन 2011 तक भारत में सात जगहों ऑटो टेस्टिंग सुविधा वाले केंद्र बनाने के लिए सत्रह सौ अट्ठारह करोड़ का निवेश करने की घोषणा की गई थी। अभी भारत में अलग-अलग जगहों पर ये केंद्र बना दिए गए हैं, जहाँ पर भी वाहन निर्माता कंपनियाँ हैं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ हैं, वहाँ पर उनके नज़दीक ये सेंटर बना दिए गए हैं और वहाँ पर उन कंपनियों द्वारा अपने वाहनों की टेस्टिंग, होमोलोगेशन, उनका सत्यापन, उनका परीक्षण किया जाता है और उसके बाद ही सर्टिफिकेट प्राप्त किया जाता है। ये सब इन केंद्रों पे किया जाता है। अब ये केंद्र हैं कहाँ कहाँ पर, इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आता है आईकेट। आईकेट जो है ये गुड़गांव के मानेसर में स्थित है। उसके बाद जी ए आर सी ये चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। उसके बाद ARAI ये पुणे में स्थापित है। नेट्रेक्स जो है ये मध्य प्रदेश के इंदौर में स्थित है और ए डी ए सी ये यूपी के रायबरेली में स्थित है। अब इनके बारे में जान लेते हैं। आईकेट जो है वो है international centre for automotive technology, जिसको आईकेट बोला जाता है। यह सेंटर गुड़गांव के मानेसर में स्थित है। यह सरकार के तत्वाधान में एक अग्रणी विश्व स्तरीय ऑटोमोटिव परीक्षण प्रमाणन और आर एन डी सेवा प्रदान करता है। उसके बाद ग्लोबल ऑटोमोटिव रिसर्च सेंटर, जिसको जी ए आर सी बोला जाता है, यह भी सरकार द्वारा स्थापित अत्याधुनिक परीक्षण केंद्रों में से एक है। यह चेन्नई तमिलनाडु के पास स्थित है। उसके बाद ARAI जो कि पुणे में स्थित है, यह भारत सरकार के साथ ऑटोमोटिव उद्योग द्वारा स्थापित देश का प्रमुख ऑटोमोटिव अनुसंधान एवं विकास संगठन है। उसके बाद आता है नेक्स्ट नेट्रेक्स, जो कि मध्य प्रदेश इंदौर में स्थित है।
नेट्रक्स यह भारत सरकार द्वारा शुरू की गई ऑटोमोटिव मिशन योजना के तहत भारत सरकार के भारी उद्योग मंत्रालयों की एक प्रमुख परियोजना के तहत अत्याधुनिक ऑटोमोटिव परीक्षण और प्रमाणन केंद्र है। यहाँ पर बहुत बड़े बड़े और अलग अलग किस्म के यहाँ पर टेस्ट ट्रैक्स बने हुए होते हैं। नेट्रैक्स जो कि इंदौर में है और वहाँ पर व्हीकल की टेस्टिंग की जाती है। उसके बाद आता है A D A C. A D A C का फुल फॉर्म है the accident data analysis centre, जो कि उत्तर प्रदेश के रायबरेली में स्थित है। यह केंद्र दुर्घटना डेटा का संग्रह और अनुसंधान करने के लिए विशेष सेवाएं प्रदान करता है। तो आज के इस वीडियो में आप समझे होंगे कि ARAI क्या होता है और आई कैट क्या होता है, भारतीय ऑटोमोटिव रिसर्च अनुसंधान क्या होता है, इनके क्या दायित्व होते हैं, ये कहाँ कहाँ पर स्थित हैं। तो आज के लिए इतना ही। आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है, आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहेगी। Thank you everyone.